आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, Prime TV के खास कार्यक्रम हेल्थ मंत्रा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। अपने इस खास कार्यक्रम में हम बात करते हैं विशेषज्ञों से अलग-अलग बीमारियों पर और जानते हैं बीमारियों के इलाज और उपाय के बारे में। और आज हम बात करेंगे सबसे अहम टॉपिक एडिक्शन के बारे में, जो कि आजकल बहुत ही आम हो गया है। अगर बात करी जाए एडिक्शन यानी कि लत की, तो वो किसी भी चीज़ की लत हो सकती है, मोबाइल फ़ोन की लत हो सकती है या फिर किसी नशे की। तो आज हम बात करेंगे डॉक्टर प्रांजल अग्रवाल से, जो कि प्रवक्ता है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के, और उनसे जानेंगे कि लत से कैसे बचा जाए, इसके क्या-क्या दुरुपयोग होते हैं और इसके साइड इफेक्ट्स क्या-क्या देखने को मिलते हैं। सर, हमारे खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले जानना चाहेंगे कि एडिक्शन क्या होता है और ये मोस्टली किस एज ग्रुप को सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है?
आप ऐसे लें कि जब भी हम कोई भी छोटी चीज़, जैसे सिर्फ एक चाय का एग्जाम्पल लें, हम रोज़ सुबह उठ के अगर चाय पीने की आदत बना लेते हैं तो चाय में भी आप देखिए हल्का सा माइल्ड मूड एलिवेटिंग इफेक्ट होता है, हम पीते हैं तो हमें कुछ बेहतर महसूस होता है। तो उसी में आप देखिए कि जब रोज़ एक साथ एक एक समय पर रोज़ सुबह सुबह उठकर चाय पीने की आदत पड़ जाती है, जिसको हमारे देश में बेड टी भी कहते हैं, तो आ, उसमें कहीं ना कहीं ये देखने को मिलता है कि किसी दिन कोई प्रॉब्लम हो गई, दूध नहीं है या कुछ और प्रॉब्लम है, अगर चाय नहीं बन पाई तो किसी को मोशन नहीं हो रहा है, किसी को लग रहा है कि कुछ ताजगी महसूस नहीं हो रही, मन अच्छा नहीं रहेगा, कुछ ना कुछ एक प्रॉब्लम रहती है। तो इसी तरीके से जब आप आप ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आपके शरीर को अब उसकी आवश्यकता बन गई। जब आपने पहली बार चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक कोई भी चीज़ ली तो आपको वो चीज़ अच्छी लगी, तब वो आपको केवल साइकोलॉजिकल डिपेंडेंस थी, आपको उसको लेने के बाद बेहतर महसूस हुआ, लेकिन आप उसको लेते रहे, लेते रहे, लेते रहे, अब वो आपकी फिजियोलॉजिकल डिपेंडेंस बन चुकी है, अब वो आपके शरीर की ज़रूरत बन जाती है। जैसे आपको रोज़ खाना खाना है, रोज़ पानी पीना है, ये आपके शरीर की ज़रूरत बन गया है। उसी तरीके से नशा किसी भी चीज़ का हो, चाहे वो शराब, भांग, गांजा, चरस, अफीम, स्मैक, नशीली दवाइयाँ, नशीले इंजेक्शन इत्यादि बहुत सी चीज़ें हैं जो लोग अरेंज कर पाते हैं, तो जिनकी उनको आदत पड़ जाती है और उसके उसी को हम लोग एडिक्शन कहते हैं। जब वो कंडीशन, जब आ, वो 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 चीज़, वो वो नशा उनको ना मिलने पर उनकी day to day living hamper होने लगे, उसी को उसी कंडीशन को हम एडिक्शन कहते हैं।
जी, अगर टाइप्स और स्टेजेस की बात करें तो एडिक्शन के टाइप और स्टेजेस कौन-कौन से होते हैं?
टाइप में जैसे मैंने अभी बताया कि अगर हम बात करें कि कौन-कौन से नशे हैं तो शराब बहुत कॉमन है, तंबाकू बहुत कॉमन है, टोबैको एंड इट्स प्रोडक्ट्स, जितना भी पान मसाला, जर्दा, स्मोकिंग सिगरेट, इस तरीके की चीज़ें तो बहुत पहले से कॉमन थी।
जी।
अब आप देखते हैं कि आजकल के टाइम में ड्रग्स जैसे कि स्मैक, गांजा, चरस, अफीम, एक स्कूल में वाइटनर आता है जो आपने कहीं भी कुछ गलती कर दी हो उसको ठीक करने के लिए, तो उसके साथ एक डाइल्यूटर आता है, तो उसको भी सूंघने का बच्चों बच्चे जो है वो कई बार आदत डाल लेते हैं, तो वो भी एक नशा है।
जी, करेक्ट है। हम्म।
इसी तरीके से दर्द के जितनी दवाइयाँ हैं या दर्द के जितने इंजेक्शन होते हैं, आप किसी भी पेशेंट की अगर सर्जरी हुई है तो उसको दर्द होना स्वाभाविक है। अगर वो दवाइयाँ उतने ही दिन तक ली जाएंगी और उसी क्रम में ली जाएंगी जिस क्रम में आपके डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया है, तो वो आपको फ़ायदा करेंगी। पर आप अगर उसको अपने हिसाब से डोजेस घटाते बढ़ाते रहेंगे या एब्रप्टली स्टॉप कर लेंगे मेडिसिन को और उसके बाद जब आपको दिक्कत हुई तब एक साथ उसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा ले लेते हैं, तब कई बार जो है वो एडिक्शन उसका फॉर्म हो जाता है।
जी, स्टेजेस, क्या इसमें भी स्टेजेस होती हैं?
बिल्कुल स्टेजेस होती हैं। जो शुरुआती स्टेजेस होती है उसमें आप पेशेंट को अगर वो किसी भी व्यक्ति के अंदर वास्तव में ये चीज़ वो खुद समझ पाता है कि हाँ अब मैं इस चीज़ का आदी हो रहा हूँ, और अगर वो अपने डॉक्टर से, अपने साइकेट्रिस्ट से पर्टिकुलरली अगर उनके पास विजिट करता है और उनसे बताता है कि ये दिक्कत है, तो उसका जो है ट्रीटमेंट ओपीडी बेसिस में भी हो सकता है उन पेशेंट्स का पर्टिकुलरली जो खुद से विलिंग है अपने ट्रीटमेंट के लिए और वो नशा छोड़ना चाहते हैं। आ, उनको लग रहा है कि हाँ ये चीज़ अगर मैंने अभी वक्त रहते नहीं छोड़ी तो वो मुझे आगे कोई दिक्कत कर सकती है। फिर एक एडवांस स्टेज हो जाती है जब लोग इसके आदी हो चुके होते हैं, तब उनको फिर छोड़ने के लिए किसी न किसी डी एडिक्शन सेंटर या जो हॉस्पिटल्स ऐसे मौजूद रहते हैं उनका सहारा लेना पड़ता है।
जी।
एक उसकी सबसे ज़्यादा एडवांस्ड वाली स्टेज आ जाती है जब वो किसी भी ट्रीटमेंट को एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहते, उनकी इंसाइट ही ख़त्म हो जाती है उस चीज़ को लेकर कि उन्हें इलाज की ज़रूरत है कि नहीं है, तब फिर उनकी फैमिली को कई बार फोर्सफुल ट्रीटमेंट करवाना पड़ता है उनका। ये स्टेजेस हैं।
जी, एज ग्रुप की बात करी जाए तो नशा जो होता है वो क्या सबसे ज्यादा किस एज ग्रुप को इफेक्ट करता है?
कॉमनली अगर आप देखें तो ये चीज़ तो वेल नोन फैक्ट है कि जो टीन एज है वो टीन एज एक ऐसी एज होती है जब लोग जो है वो बाहर की दुनिया के लिए थोड़ा बहुत एक्सपोज होना शुरू होते हैं।
जी।
बहुत सारे बॉडी के अंदर हार्मोनल और मेंटल फिजिकल हर तरीके के चेंजेस होते हैं, उस समय वो बाहर की दुनिया उनको एक्सपोज पहली बार होते हैं, तो वो एक एज ग्रुप है जहाँ से वो प्रोन हो जाते हैं कि वो नशे की तरफ एक्सपोज हो जाएं। और ये स्टेज जो है वो हम लेकर चले तो करीब लगभग 12-13 साल से लेकर 35 से 40 साल तक की एज के लोग हैं जो इसमें ज़्यादा देखने को मिलते हैं कि ग्रस्त हो रहे हैं। अगर हम बात करें कि इसके अलावा जो एजेस हैं तो बच्चों में नेचुरली क्योंकि वो पेरेंट्स के संरक्षण में रहते हैं, और या बुज़ुर्ग जो लोग हैं जो 50 साल 55 साल की एज क्रॉस कर चुके हैं, जो अपनी आधे से ज़्यादा ज़िंदगी ऑलरेडी लगभग लगभग पार कर चुके हैं और वो स्वस्थ हैं, तो वो इन सब चीज़ों में जाने के उनके चांसेस बहुत कम रहते हैं। ये है।
जी, अगर सबसे खतरनाक नशे की बात करें कि जिसको हम पहली बार ट्राई करते हैं उसके बाद से ही उसकी लत लगने लगती है, तो ऐसा कौन सा नशा है?
सबसे खतरनाक जैसा शब्द नशे के लिए नहीं प्रयोग हो सकता क्योंकि सभी खतरनाक हैं।
जी। जी।
आप किसी भी नशे को क्वांटिटी डिपेंड करती है कि आप कितनी क्वांटिटी ले रहे हैं और डिपेंड करता है कि आप कितना ऑफन उसको ले रहे हैं या आपको वो नशा कितना प्लेजर दे पाया।
हम्म। हम्म।
तो अगर हम बात करें तो कई बार अल्कोहल से भी लोग इतना अल्कोहल ले लेते हैं कि वो लेते लेते इतना एडिक्ट हो जाते हैं कि उनकी जान चली जाती है, क्योंकि नेचुरली अल्कोहल जो है हेपेटोटॉक्सिक है, यानी कि वो लीवर को नुकसान पहुंचाती है। अगर आप एक समय सीमा से ज़्यादा उसको लेते रहेंगे तो वो आपका लीवर ख़राब कर देगा और ultimately death is the final जो भी मतलब सबको जीवन से तो सभी का समाप्त होना है, लेकिन आप उसको जितना लेट कर लें और जितना बेहतर जीवन जिए वो जीने की कला है।
जी।
तो वो नशे की वजह से आप बाकी सब चीज़ें छोड़कर आपकी शरीर सबसे पहले ख़त्म होता है। अगर हम बात करें कि खतरनाक लेवल पर, तो जैसे किसी को शराब का नशा है तो शराब का नशा आप उसको कुछ समय उसकी प्रॉपर काउंसलिंग देकर, प्रॉपर डायरेक्शन देकर, प्रॉपर दवाइयाँ देकर उसको आप इम्प्रूव कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन जो एक इंजेक्टेबल ड्रग्स का नशा है जो आजकल बहुत कॉमन है, जिसमें लोग तमाम तरीके की ड्रग्स हैं जिनको वो इंजेक्ट इंजेक्शन के माध्यम से लेते हैं, वो बहुत खतरनाक साबित होता है, क्योंकि यूजुअली क्या करते हैं कि ऐसे में जो लोग इन नशों से पीड़ित होते हैं वो एक गैंग में बैठते हैं और वो पाँच सात लोग एक ही सिरिंज से जो है ये सारे नशे लेते हैं।
जी।
उसमें कोई सिरिंज चेंज नहीं होती, कोई स्टेराइल सिरिंज नहीं आती है। तो इस वजह से जो उनके अंदर पहले से ग्रस्त और समस्याएं हैं, जैसे एचआईवी है, हेपेटाइटिस सी है, इनका संक्रमण एक व्यक्ति से सभी में तत्काल हो जाता है और वो बाद में अपने आप में बहुत बड़ी घातक बीमारियों में आ, का रूप ले लेती हैं। तो इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि इंजेक्टेबल ड्रग्स एक ऐसा नशा है जो सबसे खतरनाक है।
जी, एडिक्शन को दूर करने के लिए क्या लोगों को हॉस्पिटलाइज भी होना पड़ता है? क्योंकि नशा मुक्ति केंद्र तो बहुत सारे हैं, लेकिन वहां जाके भी ऐसा देखा गया है कि ज्यादातर लोग सही नहीं हो पाते हैं।
जी, आपके दो सवाल हैं। इस आपके एक सवाल के दो पोर्शन हैं। एक है कि क्या उनको हॉस्पिटलाइज करने की भी ज़रूरत पड़ती है और दूसरा है कि नशा मुक्ति केंद्र में भी इलाज कई बार नहीं होता।
जी।
तो आ, पहली चीज़ तो हमें ये देखने की ज़रूरत है कि नशा मुक्ति केंद्र में जब हम जाते हैं तो एक कॉमन कॉन्सेप्ट जो समाज में देखा गया है कि जो पेशेंट की फैमिली है वो मरीज़ से इतना ज़्यादा परेशान हो चुकी होती है, उसकी एक्टिविटीज़ से, वो बार बार मरीज़ पैसे मांग रहा है या गुस्सा कर रहा है या सो नहीं रहा है, चीज़ें फेंक रहा है, तोड़ फोड़ कर रहा है, चोरियां कर रहा है, बार बार पुलिस कंप्लेंट हो रही है, तमाम चीज़ों से वो इतना त्रस्त हो जाते हैं कि वो जब तक नशा मुक्ति केंद्र पहुंचते हैं तब उनके अंदर उसको डंप करने की भावना आ जाती है कि बस इससे तीन महीने छः महीने जितने दिन चाहें उतने दिन का हमें छुटकारा मिल जाए। नशा मुक्ति केंद्र का जो कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ कॉमनली देखने को मिलता है वो ये है कि एक किराए का मकान है, ज़्यादातर किराए का हो होता है, वैसे वो किसी का अपना भी हो सकता है।
और उसमें वो एक चार दीवारी में बस मरीज को उठा के बंद कर देते हैं। अब उसके अंदर की लिविंग कंडीशंस कैसी हैं ये कभी परिवार देखने की कोशिश नहीं करता। जब मरीज को आपके तलब लगेगी, तकलीफ होगी, तब कोई उसको क्या ट्रीटमेंट दे रहा है ये कोई जानने की कोशिश नहीं करता और वो बताते भी नहीं हैं। तीसरा ये कि आपके मरीज का वहाँ पर लिविंग कंडीशंस क्या हैं, वॉशरूम साफ होते हैं कि नहीं होते हैं, बेडशीट भी चेंज होती है कि नहीं होती है, खाना जो उसको मिल रहा है वो डाइट हमारी जो है लिविंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है, और अगर उसको वहाँ पर खाना ही बहुत ख़राब क्वालिटी का मिल रहा है या जो नहीं खाया जा सकता वैसा मिल रहा है, अनहाइजीनिक एनवायरनमेंट है, तो आप उस आपको यही चीज़ें अगर आप देखेंगे मोटा मोटी जो मैक्सिमम नशा मुक्ति केंद्र होते हैं उनमें व्यवस्थाएं उतनी पर्याप्त नहीं होती हैं।
जी।
और इस वजह से, और वहाँ पर आपको ये भी नहीं मालूम कि मेरे मरीज को कोई तकलीफ हो तो कोई मुझसे बताएगा कि नहीं, कोई उसको भी सुनने वाला है कि नहीं है, ये एक बहुत कॉमनली देखने को मिला है। तो नशा मुक्ति के लिए आप जो जनता के लिए जानने का पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो ये है कि कोई भी नशा बिना इलाज के नहीं छुड़ाया जा सकता। अगर उसको केवल बंद करके चार दीवारी में इलाज छुड़ाया जा सकता है तो ये सजा हुआ, ये ट्रीटमेंट नहीं हुआ। सजा देने का अधिकार किसी भी व्यक्ति को किसी दूसरे व्यक्ति के लिए है ही नहीं। ये सिर्फ सरकार दे सकती है, अदालतें दे सकती हैं, वो भी उसने अगर क्राइम किया हो तो। नशा कई बार लोग जो नशे में पड़ जाते हैं वो बहुत इनोसेंट होते हैं, बहुत जिन्होंने दुनिया नहीं देखी उनको बहुत कॉमनली जो गैंग हैं जो ऐसे नशे के ऑपरेट करते हैं पूरे पूरे सिस्टम्स को, वो उनको ऐसी चीज़ों पर मोटिवेट कर ले जाते हैं और तब वो इनमें फंस जाते हैं। ये एक दलदल है, इससे उनको मोटिवेट करके बाहर निकालने की आवश्यकता होती है। आप किसी का भी नशा उसको मोटिवेट करके और उसको वो दवाइयाँ या वो ट्रीटमेंट देकर जिसमें, जिससे उसको तलब ना लगे, उसको तकलीफ ना हो, ये देकर ही आप उसको नशे से बाहर निकाल सकते हैं। आप उसको ज़बरदस्ती सज़ा देकर नशा नहीं छुड़वा सकते हैं। तो जब भी आप किसी अपने मरीज को नशा मुक्ति के लिए किसी हॉस्पिटल में या नशा मुक्ति केंद्र में भर्ती कराएं, वहाँ पर पहले चीज़ ये ज़रूर देखें कि डॉक्टर्स वहाँ पर उपलब्ध हैं कि नहीं हैं।
जी।
डॉक्टर हैं तो उनकी क्या क्वालिफिकेशन है, खुलकर पूछें, क्योंकि अगर कोई भी डॉक्टर की जो भी क्वालिफिकेशन है उसको बताने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए। दूसरा ये है कि आप वहाँ के अंदर की लिविंग कंडीशंस ज़रूर देखें कि वो नशा मुक्ति केंद्र या हॉस्पिटल जो भी है वो अंदर अपना सिस्टम आपको दिखाने के लिए तैयार है कि नहीं है, चाहे सीसीटीवी के माध्यम से हो। और ये ज़रूर देखें कि वहाँ पर आपको अगर मरीज़ के साथ रुकने की आवश्यकता है तो क्या आप मरीज़ से, मरीज़ के साथ रुक सकते हैं कि नहीं रुक सकते हैं। बहुत जगह देखा गया है कि लोग कहते हैं कि आप एक महीने बाद आएँ, तब मिल पाएंगे पहली बार मरीज से, दो महीने बाद आएँ तब आप पहली बार मरीज से मिल पाएंगे, आप फ़ोन पे बात कर पाएंगे। तो ऐसे एनवायरनमेंट में हम अपने घर के बच्चे को, अपने किसी परिजन को कैसे ले जाके हम कहीं पर भी किसी भी गैर के हाथ में छोड़ के आ सकते हैं। तो जिम्मेदारी नशा छुड़ाना मरीज के परिवार की भी है, मरीज की भी है, दोनों की बराबर है। दूसरा आपका क्वेश्चन था कि क्या इनको हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत है कि नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल इनको हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत पड़ती है जब वो मरीज अपना ट्रीटमेंट खुद कराने से मना कर दें या वो किसी भी तरीके की दवाई या ट्रीटमेंट लेने को तैयार ना हो रहे हों, तब हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है। या फिर वो मरीज़ जिनमें विड्रॉल सिम्टम्स होते हैं। विड्रॉल सिम्टम्स मतलब जब आपने नशा छोड़ दिया, आप आज तक बराबर ले रहे थे, आज से बंद कर दिया, अब जो दिक्कतें होंगी उनको मैनेज करने के लिए कई बार घर में नहीं हो पाता और लोग वापस वो नशा लेने के लिए विवश हो जाते हैं। तो ऐसी कंडीशंस में हॉस्पिटलाइजेशंस की आवश्यकता पड़ती है और हॉस्पिटलाइज होकर उनका प्रॉपर अच्छा ट्रीटमेंट जितने भी दिन लगे, दो हफ्ते, पंद्रह, एक, एक महीना, दो महीना, जो भी लगे, वो हॉस्पिटलाइजेशन होकर उनके शरीर में जो नुकसान हो चुका है नशे का, उसको भी रिवर्ट करने की कोशिश की जाती है। और साथ ही जब वो वहाँ से डिस्चार्ज होंगे उसके बाद भी उनका ट्रीटमेंट चलता रहेगा ओपीडी बेसिस में, जिसको वो अपने साइकेट्रिस्ट से डॉक्टर की देखरेख में करते रहें, और जब वो ट्रीटमेंट बंद होना होगा तब डॉक्टर अपने आप बंद कर देंगे और फिर वो तब तक अपनी लाइफ सेटल हो जाएगी, उनके कहीं जॉब करने लगे या जो भी उनका काम है उसमें लग जाएँ। यही प्रोसीजर होता है।
जी, अगर थेरेपी की बात करी जाए, एलोपैथिक, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, सभी तरह की थेरेपी हमारे इंडिया में मिलती है। तो नशे को छुड़ाने के लिए, एडिक्शन को छुड़ाने के लिए कौन सी बेस्ट होती है? तो क्या सभी में इलाज मौजूद है?
देखिए, सभी जितनी भी पैथीज़ हैं, हम लोग बात करें एलोपैथी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, या मतलब जितने भी अपने आप पैथीज़ हैं, सबका बहुत जो है important रोल होता है। अगर हम एलोपैथी की बात करें तो वो बहुत सारे मर्ज़ ऐसे हैं जिनमें वो इमीडिएट अरेंजमेंट दे पाती है, इमीडिएट ट्रीटमेंट दे पाती है कि आपको वेट बहुत लंबे समय तक नहीं करना होता। लेकिन अभी भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसी हैं जिसमें एलोपैथी एक परमानेंट सोल्यूशन तक नहीं पहुंच पाई है और बाकी जो पैथीज हैं वो अपने सॉल्यूशन पर हैं। तो डेफिनेटली मैं एलोपैथी का डॉक्टर हूं तो मैं एलोपैथी के बारे में बता पाऊंगा कि एलोपैथी में तो इसका ट्रीटमेंट उपलब्ध है।
जी।
साथ ही मुझे जहां तक जानकारी है कि बाकी पैथीज में भी इसका ट्रीटमेंट है, बस वही है कि थोड़ा समय ज़्यादा लग सकता है, तो लोग उतना उसको फॉलो करें, वो important है।
योगा और मेडिटेशन का कैसा रोल रहता है?
बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अगर हम योगा और मेडिटेशन की बात करें, यहाँ तक कि जितने भी हॉस्पिटल्स होते हैं, जितने भी नशा मुक्ति के क्षेत्र में जो लोग काम कर रहे हैं, उनके यहाँ यूजुअली ये एक साइकिल होती है कि रोज़ सुबह मॉर्निंग सेशन सबसे पहले योगा का होना ज़रूरी है।
जी।
योगा में देखा गया है कि वो अगर आप योगा के लिए रोज़ सुबह उठते हैं तो पहली बात आप टाइम से सोएँगे। तो जब आप टाइम से सोएँगे, टाइम से उठेंगे तो एक आपकी जीवन की साइकिल नॉर्मलसी पर आने की शुरुआत हो जाती है। जो व्यक्ति नशे से ग्रस्त होता है आमतौर पर ना तो उसका सोने का समय होता है, ना जागने का समय होता है, ना खाने का समय होता है, ना काम पे जाने का समय होता है, पूरी तरीके से डिस्टर्ब्ड जो है उसका शेड्यूल होता है। और अगर हम बात करें कि अगर हम योगा उसको सुबह सुबह भेज रहे हैं तो फ्रेश ऑक्सीजन जा रही है, वो अपने शरीर पर जो भी उसके इम्प्रूवमेंट आ रहा होता है उसको वो वॉच कर पाता है। वो पहली बार अपने शरीर के ट्रीटमेंट में मेहनत कर रहा होता है, उसने उससे पहले तो हमेशा उसको ख़राब करने के लिए सब कुछ किया हुआ होता है। तो योगा का डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मेडिटेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल इसलिए है क्योंकि व्यक्ति जब मेडिटेट कर रहा होता है तो वो अपने सोल से जुड़ा हुआ होता है, वो अपनी आत्मा से जुड़ा हुआ होता है। और वास्तव में देखा गया है कि जो लोग मेडिटेशन करते हैं उनके अंदर विल पावर जो है वो बहुत अच्छी डेवलप होती है और नशे को छोड़ने के लिए डेफिनेटली विल पावर की बहुत इंपॉर्टेंस होती है। शुरुआत में वो व्यक्ति के अंदर कम हो सकती है, पर वो धीरे धीरे जैसे जैसे वो मेडिटेट करते जाएँगे वो विल पावर मजबूत होती जाती है।
मेडिसिन्स की बात करें तो क्या कोई ऐसी मेडिसिन्स भी बनी है जिनको लेकर इंसान बहुत जल्दी कंट्रोल कर सकता है एडिक्शन पे, और अगर बनी है तो उसमें कौन सी चीज़ ऐसी इंपॉर्टेंट होती है जो कि सीधा एडिक्शन पे ट्रीट करती है?
जी, एडिक्शन को लेकर बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ हैं जो ऑलरेडी उपलब्ध हैं, आ, पर उनका मिसयूज़ नहीं होना चाहिए, उनको डॉक्टर्स की निगरानी में ही देने की आवश्यकता है। हम अगर बात करें तो जैसे कॉमनली हम देखते हैं कि शराब का नशा बहुत कॉमन है, तो उसके लिए बहुत अच्छी अच्छी दवाइयाँ उपलब्ध है। बस यह है कि आपको 10 दिन 15 दिन का एक एब्स्टिनेंस पीरियड चाहिए होता है जिसमें आपने नशा ना लिया हो, उसके बाद वो दवाइयाँ शुरू की जाती हैं। कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं जो आपको, जिसको हम लोग बोलते हैं कि एंटी अल्कोहलिक मेडिसिन, जो आपको अल्कोहल के लिए जो अर्ज आती है, जो इच्छा होती है, वो नहीं होने देंगी। और कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो एवर्सिव मेडिसिन होती हैं, मतलब कि अगर आपने वो दवाइयाँ ली हुई हैं और उसके ऊपर आपने शराब ले लिया या जो भी नशे के लिए वो बनी है वो एवर्सिव मेडिसिन वो ले लिया, तो आपको रिएक्शन हो जाते हैं, जिससे आपको वॉमिटिंग हो सकता है, हॉट फ्लशेज हो सकते हैं, सर में दर्द हो सकता है। तो इस तरीके के तमाम रिएक्शन हो जाते हैं, जिस वजह से व्यक्ति को कहीं ना कहीं मजबूर होना पड़ता है कि अगर वो घर से दवा लेकर निकला है तो वो पूरे रास्ते एडिक्शन का नहीं ले सकता, वो शराब या जो भी चीज़ वो लेते हैं वो नहीं ले सकते। तो कहीं ना कहीं इन दवाइयों से लोगों को ट्रीटमेंट में बहुत मदद मिलती है।
बहुत सारी दवाइयाँ भी होती हैं जिनका एडिक्शन हो जाता है, तो क्या ऐसा भी कभी हुआ है कि जो एडिक्शन छुड़ाने के लिए दवाई दी जा रही है उसी का एडिक्शन हो जाए?
जी बिल्कुल, ऐसा भी होता है। ये अधिकतर उन केसेस में होता है, वो मरीज़ जो जैसे एक बार डॉक्टर के पास गए और उनको ट्रीटमेंट लिख दिया गया, उसके बाद डॉक्टर ने बताया होगा कि आपको पंद्रह दिन बाद आना है या एक महीने बाद आना है या हफ्ते भर बाद आना है, पर वो दोबारा नहीं गए डॉक्टर के पास, वो वही दवाइयाँ मार्केट से फ्रीली प्रोक्योर करके लेते रहे। तो डॉक्टर्स को भी ये ध्यान देने की आवश्यकता है कि जो भी उनके नियरेस्ट फार्मेसी है उसको बताएं कि जितने दिन की दवा लिखी गई है उससे ज़्यादा दवाइयाँ डिस्पेंस मरीज को नहीं दी जानी चाहिए जब तक कि डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब न की हो। कई बार मरीज को लगता है कि अब यही दवाइयाँ हैं जो चलनी हैं, डॉक्टर के पास जाने का कोई फ़ायदा नहीं है, और वो उन दवाइयों को मार्केट से प्रोक्योर करके उनका अनजुडिशियल यूज़ करते रहते हैं और जिस वजह से वो फिर उन दवाइयों से ग्रस्त हो जाते हैं। डेफिनेटली हम किसी भी मरीज़ को आज अगर दवाइयों पर मैनेज कर रहे हैं तो हमने उसको जितनी दवाइयाँ लिखी हैं वो अगली बार आएंगे और वो बेहतर रहे तो हम उनको थोड़ी सी उसमें से टेपर करके नेक्स्ट टाइम के लिए और प्रिस्क्राइब करेंगे। जब वो उसके अगली बार आएंगे तो हम और टेपर करेंगे। This is the protocol, ये सिस्टम ऐसे ही चलता है। हम डोज अगर हमें बढ़ाना भी होती है तो हम थोड़ी थोड़ी करके बढ़ाते हैं और अगर घटाना भी है तो भी थोड़ी थोड़ी करके घटाते हैं। तो मरीज़ को तो इस चीज़ का ज्ञान नहीं होता अगर वो अपने आप से, या फिर बहुत सारे लोग अब करने लगे हैं कि इंटरनेट का इस्तेमाल करके वो इन दवाइयों के बारे में ज्ञान लेते हैं और उस वजह से वो जो ज्ञान ऐसा होता है जो उन, उनके लिए फिट नहीं है वो लेकर वो मार्केट से दवाइयाँ परचेज करके खुद से लेना शुरू कर देते हैं, तो वो भी कई बार ऐसी समस्याओं में ग्रस्त हो जाते हैं।
जो ये मेडिसिन होती हैं वो क्या सीधा माइंड को मैसेज भेजती हैं कि अब एडिक्शन की लत नहीं लगनी, या फिर जो फील होता है उन्हें जिसकी वजह से वो नशा लेते हैं, तो क्या सीधा माइंड को ट्रीटमेंट भेजती हैं?
जी डेफिनेटली वो सीधा माइंड पर असर करती हैं और जो ट्रिगर आपके अंदर से आता है, जो नशे के लिए बार बार जो इच्छा होती है, वो ट्रिगर को जो है रोकना, उसको स्टिमुलेट करना, ये उनका काम होता है कि वो रुका रहे, वो उनको बार बार अंदर से इच्छा ही ना हो मरीज को उस नशे को लेने की।
तो माइंड को ट्रीट करती है तो क्या सारे एडिक्शन के लिए एक ही दवा होती है, अल्कोहल के लिए अलग, सिगरेट के लिए अलग, ड्रग्स के लिए अलग दवाई होती है?
जी, लगभग जो है आप मान के चलिए कि ज़्यादातर नशों के लिए अलग-अलग तरीके की दवाइयाँ होती हैं। कुछ नशे जो सेम ग्रुप में आते हैं उनके लिए एक जैसी दवाइयाँ हो सकती हैं, पर अगर वो अलग-अलग कैटेगरी के नशे हैं तो उनके लिए अलग-अलग तरीके की दवाइयाँ हैं जो अलग-अलग रिसेप्टर्स पर काम करती हैं।
बॉडी के लिए तो बहुत खतरनाक होता ही है नशा, लेकिन अगर बात करी जाए हमारे परिवार के लिए, हमारे देश के लिए, उस पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है।
आप ये समझिए कि नशा करता एक व्यक्ति है पर सफ़र उसका पूरा परिवार करता है। कोई व्यक्ति आप मान के चलिए जो नशा करता है वो अगर घर आ रहा है तो उसके तमाम चीज़ें हैं जो फैमिली को झेलनी पड़ती हैं। जैसे जो फैमिली को उसका एक इन्वॉल्वमेंट चाहिए परिवार के लिए वो नहीं मिलता, जो बच्चों की परवरिश के लिए जो इन्वॉल्वमेंट चाहिए वो नहीं मिलता, जो वो जिस तरीके का वो गुस्सा करते हैं वो कम्प्लीटली एबनॉर्मल होता है। अगर घर में कोई एक मेंबर बिना खाए सोएगा तो आपको लगेगा कि हाँ मतलब हम लोग बाकी सब लोग खा पी चुके हैं और हमारा एक परिजन है जो बिना खाए सो रहा है। या फिर तमाम ऐसे केसेस देखे गए हैं जिसमें नशे की हालत में रोड एक्सीडेंट्स हो गए, बाइक से लोग गिर पड़े, कोई और परेशानी हो गई, ऑफिस में बॉस से लड़ बैठे या आपस में जो उनके कोलीग्स हैं उनसे लड़ाई हो गई। तो इस तरीके के काफ़ी चैलेंजेस हैं जो नशा क्रिएट करता है अपने साथ साथ कि आप एक एक व्यक्ति जो नशे में ग्रस्त है उसकी लाइफ, उसके परिवार की life, everything becomes a mess. तो इस वजह से ये सबके लिए समझने की ज़रूरत है, अगर नशा करता एक व्यक्ति है पर सफ़र पूरा परिवार करता है, तो नशा करने से रोकने की जिम्मेदारी भी उसी परिवार की है, और अगर कोई इसमें ग्रस्त हो गया तो उसको ठीक करने की भी पूरी जिम्मेदारी पूरे परिवार की है।
जी।
सब लोगों को मिल के उसका सपोर्ट करना चाहिए। कई बार हम लोग देखते हैं कि पेशेंट को नशेड़ी या शराबी या इस तरीके के टर्म्स देकर या इवन इलाज के बाद भी उसको पुराने समय की बातचीत करके लोग डिमोरलाइज करने की कोशिश करते हैं।
जी।
मेरी ऐसे सभी लोगों से गुजारिश है कि जब भी कोई नशे में पीड़ित हो, ये चीज़ फैक्ट है, आप समझ के रखें कि आप उसको मोटिवेशन करके ही उसका नशा छुड़ा सकते हैं। आप उसको डिमोरलाइज करके, उसको इस तरीके के अपशब्द बोल के या पुरानी बातों को याद करके अपना भविष्य और उनका भविष्य दोनों अंधकार में ही डाल रहे होते हैं और कुछ नहीं। आपके सवाल में एक पोर्शन था कि हम लोग देश को क्या नुकसान, ये लोग जो नशा करते हैं वो देश को क्या नुकसान पहुंचा सकते हैं।
जी।
देखिए, काफ़ी समय से न्यूज़ वगैरह में भी देखा गया है कि क्रॉस बॉर्डर नशे की काफ़ी सप्लाई होती है। बाहर के देश, बाहर के देशों में जो आतंकी संगठन हैं या जो ऐसे लोग हैं जो हमारे देश के खिलाफ काम करते हैं, वो हमारे देश में नशा और सब चीज़ें बॉर्डर के नीचे से सप्लाई करने का काम करते रहे हैं।
जी।
इवन हमारे देश के अंदर भी काफ़ी प्रोडक्शन होता है, पर बहुत से ऐसे नशे हैं जो खतरनाक हैं और उनकी सप्लाई बाहर से होती है और वो सारी इलीगल सप्लाई है। तो ये समझने की ज़रूरत है कि उनका क्या ध्येय है। सपोज आज मेरे पास पाँच सौ रुपये हों और मैं किसी के पास नशा लेने जाऊंगा तो वो मुझे पाँच ही सौ रुपये का दे पाएगा, लेकिन अगर कल मैं जाऊंगा और मेरे पास पाँच सौ रुपये भी नहीं हैं तो मुझे और फिर भी वो नशा चाहिए क्योंकि वो नशा मेरे शरीर की अब आवश्यकता बन चुका है, तो वो मुझसे सामने वाला जो काम बोलेगा, चाहे वो क्राइम हो कुछ भी हो, तो वो करने के लिए लोग मजबूर हो जाते हैं। यही वजह है कि भारत सरकार पिछले कुछ समय से लगातार जो है जम्मू कश्मीर का जो क्षेत्र है उसमें लोगों को जॉब्स देने से लेकर एम्प्लॉयमेंट क्रिएटमेंट करने से लेकर सारे स्टेप्स उठा रही है ताकि लोग बेरोजगार ना रहें।
जी।
वो जितने बेरोजगार रहेंगे उतना उनके पास पैसे की कमी होगी, वो नशे से ग्रस्त हो चुक होने की संभावनाएं बढ़ी रहेंगी और वो बार-बार ऐसे जो लोग हैं जो नशे में लोगों को जो पूरे एजेंट्स हैं, पूरे पूरे गैंग हैं जो क्रॉस बॉर्डर काम कर रहे हैं ताकि हमारे देश का यूथ पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए, ताकि वो यहाँ के जो पुलिस फोर्सेस हैं, आर्म फोर्सेस हैं, उन पर पत्थरबाजी करें तो भी हमारा देश के जो लोग हैं वो साथ में ना खड़े हों।
जी। हम्म।
तो कहीं ना कहीं हम अपने देश के शक्ति बोध को बहुत बुरी तरीके से चोट पहुंचा रहे होते हैं। मेरी सभी से गुजारिश है कि नशा एक बहुत गंभीर समस्या है, ये कोई बहुत आम समस्या नहीं है। कोरोना जैसी महामारी आके चली गई, पर नशा आके तभी जा पाएगा जब इसमें पूरे 130 करोड़ देशवासी एक साथ जुट हों। जहां भी आप नशा करते किसी को भी देखें, थोड़ा भी देखें, उसको टोकें, उसको रोकें, उसको अपनी सोसाइटी का हिस्सा ना मानें, उसको अपना स्टेटस सिंबल ना मानें। एक समय पहले नशा करना एक बहुत खराब बात होती थी, अब नशा करना एक स्टेटस सिंबल बन रहा है।
एक एक बैच में किसी भी आप कॉलेज को देख लीजिए, इंजीनियरिंग कॉलेज हो, डेंटल कॉलेज हो, मेडिकल कॉलेज हो, मैनेजमेंट के कॉलेजेस हो, तमाम जितने स्नातक और पोस्ट ग्रेजुएट वगैरह कोर्सेज हैं, सभी के कॉलेजेस में देखिए नशा अपने चरम पर पहुंच रहा है। और चाहे लड़के हों चाहे लड़कियां हों, दोनों में बराबर तरीके से उसकी जो नंबर है वो डेली इंक्रीज कर रहा है। तो कहीं ना कहीं ये एक दीमक है जो हमारे सिस्टम को, हमारे देश को कमज़ोर बनाने का काम कर रही है। हमारा यूथ के दिमाग काम करना बंद कर देंगे धीरे धीरे। वो उतने जो हम हम अभी जो कहते हैं कि हमारे देश का यूथ ऐसा है जो दुनिया भर में नाम कमा रहा है, बड़ी बड़ी कंपनियां हों, गूगल हो या एप्पल हो, सबके जो शीर्ष स्थान है उन पर हमारे देश के लोग पहुंचे हैं। अगर हम चाहते हैं कि ऐसा होता रहे तो हमें अपने देश से नशा एक बहुत बड़ी दीमक है जिसको ख़त्म करना ही होगा और युद्ध स्तर पे सबको जुटना होगा, चाहे वो जितनी भी सरकारें हों या व्यक्तिगत रूप से हर किसी को उसमें जुटने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, अब लगभग ऐसा देखा जाता है कि टीनेजर्स नशे के शिकार होते हैं और उनके पेरेंट्स को ये पता नहीं होता है, तो पेरेंट्स कैसे अवेयर हों कि पेरेंट्स को क्या आप एडवाइस देंगे जिससे वो अपने बच्चों को नशे की तरफ जाने से रोक सकें?
पेरेंट्स के लिए मेरा सबसे जो एक महत्वपूर्ण एडवाइस है वो ये है कि आजकल देखा गया है जैसे परिवार में सभी लोग वर्किंग होते हैं, बच्चे की फादर भी जाते हैं जॉब पर, मदर भी जाती हैं जॉब पर, तो अल्टीमेटली जब आप शाम को मिलें तो कम से कम एक वक्त का मील साथ में ज़रूर करना चाहिए। उस समय आप ज़रूर ये चीज़ इंश्योर करें कि आप मोबाइल फ़ोन या टेलीविज़न का इस्तेमाल कोई भी व्यक्ति ना कर रहा हो। ये भी आजकल कॉमनली देखने को मिलता है, चार लोग बैठे डिनर कर रहे हैं क्योंकि साथ में डिनर करना है, पर चारों अपने अपने फ़ोन में लगे हुए हैं। तो ऐसे अगर समय साथ में देना है तो उसका भी कोई यूज़ नहीं हुआ।
जी।
तो जो एक फैमिली टाइम है वो एक डेढ़ घंटा शाम को ज़रूर रखें। पेरेंट्स को अपने बच्चों को वो जो समय दे रहे हैं उसमें उनसे उनकी पूरे दिन भर की गतिविधियों को ज़रूर शेयर करना चाहिए कि बच्चे ने कितने बजे से कितने बजे तक क्या किया, किसके साथ थे, वो कैसे लोग हैं, उन पर थोड़ी नज़र रखनी चाहिए, वो कैसे आते जाते हैं अपने स्कूल कॉलेज जो भी है उस पर ध्यान रखना चाहिए, वो किन लोगों से मिल रहे हैं उन पर नज़र रखनी चाहिए।
जी।
साथ ही जो उनकी अपनी व्यक्तिगत ज़िंदगी के जो चैलेंजेस हैं जो वो डे टू डे फेस करते हैं उनको बच्चों के साथ साझा करना चाहिए, जिससे उनके जो बच्चे हैं उनको जीवन की गंभीरता के बारे में, जीवन की वास्तविकता के बारे में थोड़ा-थोड़ा कहीं ना कहीं जो उनका एक एक्सपीरियंस है, जो तजुर्बा है, वो मिलता रहे और वो इन सब चीज़ों में पहुंचने से, भटकने से बचें।
जी।
वो अपने पेरेंट्स की बातें शेयर करेंगे, अगर पेरेंट्स उनके साथ शेयर करेंगे तो वो भी अपने आप को फ्री समझेंगे शेयर करने के लिए।
जी।
और हर लेवल पर, चाहे वो पेरेंट्स हों, बच्चों को जज करना नहीं ठीक रहता है कि आप हर बात पर जज कर रहे हैं कि ये नहीं किया वो नहीं किया। उससे बेहतर है कि आप उनको अच्छी चीज़ों के बारे में बताएं, जो अच्छी फ़िल्में हैं, जो।
काफ़ी प्रेरणा वा-, देने वाली होती हैं वो दिखाएं। अ, और ऐसे जो जैसे कि वेद हैं या वो पुस्तकें जो हमारे पूर्वजों ने लिखी थी, जिनमें संस्कार भी हैं, जिनमें जीवन की वास्तविकताएं भी हैं और सभी चीज़ों का एक मिला-जुला जो है वो सार होते हैं, उनके बारे में ज़रूर थोड़ा बहुत सबको, अ, जो है शेयर करते रहना चाहिए।
जी।
एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि स्पिरिचुअलिटी को अब लोग बहुत एक सिरे से नकारने लग गए हैं कि, अ, बहुत से लोग ऐसे मिल जाएंगे जो बहुत कॉमनली कह देंगे कि हम ईश्वर को नहीं मानते।
हम्म।
अ, बहुत से लोग ऐसे मिल जाएंगे जो पेरेंट्स भी अगर, अ, बच्चे उनके पूजा नहीं करते हैं या ईश्वर को नहीं मानते हैं तो उस पर कुछ उनको, अ, ज्ञान देने की कोशिश नहीं करते हैं। वो कहते हैं कि ठीक है, वो जैसा सोच रहे हैं ये उनकी व्यक्तिगत सोच है, पर उनकी व्यक्तिगत सोच तभी शुरू होती है जब वो अपनी लाइफ इंडिपेंडेंटली जीना शुरू करते हैं, अ, यानी कि करीब जब वो वयस्क हो जाएंगे।
जी।
जब तक वो वयस्क ना हो जाएं तब तक उनके पूरी सोच वही है जो उनके पेरेंट्स सोचते हैं या पेरेंट्स उनको कोशिश करके गाइड करने की प्रयास करें।
जी।
तो, अ, ऐसे में मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगा कि थोड़ा बहुत ही सही, जैसे हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार किसी मंदिर जाना है या जो भी आपका पूजा का स्थान है वहाँ जाना है, या जो भी, अ, अ, ईश्वर से संबंधित, अ, चीज़ें हैं वो करना है, मंदिर के आगे से हाथ नि-, अ, निकल रहे हैं तो बस हाथ जोड़ लेना ही जो है वो काफ़ी है कि हम उनमें कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी का एक बीज बो पाएँ, ताकि वो आगे चलकर देखा गया है जो लोग पूरी तरीके से अनस्पिरिचुअल अनगॉडली रहते हैं उनके गलत रास्ते पर जाने के, अ, चांसेस ज़्यादा होते हैं, और जो लोग थोड़ा भी स्पिरिचुअल रहते हैं, थोड़ा सा ईश्वर से डरते हैं, वो गलत काम करने से भी डरते हैं और बचते हैं इनफैक्ट, और, अ, वो एक सही मार्ग पर, अ, आगे बढ़ते रहते हैं जीवन में।
जी।
तो कहीं ना कहीं ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, अ, जो मैं चाहता हूँ कि पेरेंट्स करें अपने घर में।
जी। बिल्कुल, अगर बात करी जाए एक और एडिक्शन की जो कि आजकल बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है बच्चों में, मोबाइल एडिक्शन, उसके बारे में क्या कहेंगे?
हम्म।
वो हमारी हेल्थ पे कितना बुरा असर डाल रहा है, खास तौर से छोटे बच्चों की आंखों पे। बचपन से ही बच्चे एडिक्टेड हो रहे हैं मोबाइल के लिए।
ये, अ, आपने बिल्कुल सही कहा कि ये आज के समाज में सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग जिसको कहें हम कि वो नशा हो चुका है।
हम्म।
आप, अ, कोई भी व्यक्ति छोटा हो, बड़ा हो, बूढ़े हों, सभी आजकल मोबाइल फ़ोन का भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके अपने साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं।
जी।
आप अगर देखें तो सोशल मीडिया के भी अपने साइड इफ़ेक्ट्स हैं, अ, जिसका बच्चों को शुरू में ज्ञान नहीं होता, और आप इस, इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट में एक साइड इफ़ेक्ट ये भी है कि ये डिप्रेशन भी कॉज करता है। आप अगर बात करें जो सोशल मीडिया है, तो सोशल मीडिया पर आप जब भी देखते हैं 95% से ज़्यादा बार ऐसा होता होगा कि आपको सिर्फ लो-, लोग वही चीज़ें दिखाते हैं जो उनके जीवन में अच्छी हो रही हैं।
जी।
अ, वो किस फिल्म स्टार से किसी मॉल में मिल लिए या फ्लाइट में मिल लिए, या उन्होंने जीवन में क्या उपलब्धि हासिल की, कौन से उनको प्राइजेस मिल रहे हैं, या उन्होंने कितना अच्छा घर बनाया है या कितनी अच्छी गाड़ी खरीदी है, या वो कितने अच्छे रेस्टोरेंट में दोस्तों के साथ एंजॉय करने गए थे, वगैरह वगैरह।
जी।
ऐसे सारे इवेंट्स होते हैं जो लोग आमतौर पर जो है वो, अ, सोशल मीडिया पर साझा करते हैं।
जी।
उसका, उसके कुछ अच्छे परिणाम भी होते हैं, पर उसका एक नेगेटिव परिणाम ये है कि वो एक तरीके से पूरी की पूरी एक दूसरी दुनिया है जिसमें लोगों के जीवन में जो स्ट्रगल्स हैं, जो परेशानियां हैं, जो संघर्ष है, जो मेहनत वो कर रहे हैं उस चीज़ को अचीव करने के लिए, वो कहीं सामने नहीं आती। लोग सीधा-सीधा आउटकम देखते हैं, वो ये देखते हैं कि एक व्यक्ति ने कैसे इतनी महंगी कार खरीद ली और वो उस उनके अंदर भी ये इच्छा हो जाती है कि ये कार मेरे पास भी हो या इससे भी बेहतर कार मेरे पास हो। वो ये नहीं सोचते कि इस कार को खरीदने के लिए इस व्यक्ति ने कितनी ज़्यादा परेशानियां झेली, कितना बैंक लोन लिया, कितनी मेहनत करता है दिन रात कि वो उस कार की ई एम आईज पे कर पाए, या कितना महंगा उसको उस कार को चलाना पड़ता है, वो वगैरह वगैरह ऐसी काफ़ी चीज़ें हैं जो लोग नहीं देख पाते।
जी। जी।
तो अल्टीमेटली जब वो दूसरे की सक्सेस देखते हैं और खुद चूंकि वो उतनी मेहनत कर रहे नहीं होते, तो वो कहीं ना कहीं अपने आप को फेल्योर घोषित पहले ही कर लेते हैं, मेहनत करने के ही पहले अपने हथियार डाल देते हैं। तो इस वजह से लोग डिप्रेशन की तरफ बढ़ने लगते हैं और डिप्रेशन भी एक कारण है जिस वजह से लोग नशे की तरफ बढ़ते हैं।
जी।
तो डेफिनेटली, अच्छा आप अगर देखें कि मोबाइल फ़ोन जो बच्चों को आजकल दे रहे हैं, उसमें एक प्रमुख कारण है कि बच्चा थोड़ी देर ज़्यादा रोया तो उसको मोबाइल पकड़ा दिया।
जी।
पहले के टाइम में क्या होता था, ज़्यादातर जॉइंट फैमिलीज़ होती थी, तो जॉइंट फैमिलीज़ में अगर एक से नहीं संभल रहा थोड़ी देर दूसरा ले लेगा, दूसरे से नहीं संभल रहा तीसरा ले लेगा, तो सबके पास रहकर बच्चा चीज़ें सीखते भी रहता था और संभल भी जाता था और कोई मोबाइल फ़ोन या किसी अन्य चीज़ की ज़रूरत भी नहीं पड़ती थी।
जी।
कहानियाँ की किताबें आती थी, लो, लोग जो है चंपक है और चाचा चौधरी जैसी वगैरह वगैरह किताबें घर में मिलती थी जिसको लोग पढ़ते थे, उसमें बहुत अच्छी अच्छी सीख भी होती थी जो लोगों को मिलती थी। तो डेवलपमेंट के टाइम से उनको काफ़ी अच्छी अच्छी जो है बातें इम्बाइब कर दी जाती थी उनके दिमाग में। अब अगर हम देखें तो चूंकि मोबाइल फ़ोन है वो एक एक अनलिमिटेड दुनिया है, इंटरनेट जिस फ़ोन पर है वो एक अनलिमिटेड दुनिया है, उसमें आप अच्छा भी कंटेंट देख सकते हैं, बुरा भी देख सकते हैं, पर आपका बच्चा क्या कंटेंट देख रहा है ये तो आप हर समय मॉनिटर नहीं कर पाएंगे।
जी।
तो इसलिए मोबाइल फ़ोन का यूज़ बहुत लिमिटेड होना चाहिए। मोबाइल फ़ोन के जितने भी स्क्रीन्स हैं वो आंखों पर बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट डालते हैं।
जी।
कहीं ना कहीं आप देखें कि अगर स्टेटिस्टिक्स ड्रॉ करें तो अब बच्चों की आंखों में प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी आ जाती हैं एज़ कंपेयर टू पहले के टाइम में।
हम्म।
सेम वेज जो डाइट, जैसे मैंने बताया, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, तो जो भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं या जो भी चीज़ें जो जिनमें विटामिन ए का कंटेंट अच्छा होता था, वो पहले लोग बहुत खिलाते पिलाते थे कि जो है आंखें अच्छी हों। अब जो है काफ़ी फास्ट फूड आ गया है, काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जिन्होंने ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स को कहीं ना कहीं हमारी डाइट से काफ़ी कुछ बाहर कर दिया है।
जी।
जो फ्रूट जूसेस होते थे उनकी जूस हमें उनकी जो रिप्लेसमेंट है वो अब पैकेज जूसेस ने ले ले ली है, जो कि फ्लेवर्ड जूसेस होते हैं, वो वास्तव में ओरिजिनल फल से बने हुए जूसेस नहीं होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हम मेहनत करने से बच रहे हैं कि हम जूस क्यों बनाएं, अगर पैकेज आ रहा है तो फ्रिज से निकाला और हमने बच्चे को पिला दिया।
तो ये वो सारी वजहें हैं जो आपके घर में आपका इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी होता है। आप अपने परिवार के साथ जितना मैक्सिमम समय दे सकते हैं अपने काम के अलावा वो दें। जो चीज़ आप कर सकते हैं वो आप ही कर सकते हैं, वो टेक्नोलॉजी नहीं कर सकती। उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कदम जो है वो बच्चे की परवरिश है। तो जो अपब्रिंगिंग है किसी भी बच्चे की वो बहुत ध्यान से की जानी चाहिए। साथ ही ये जानना ज़रूरी है कि मोबाइल फ़ोन का एडिक्ट जो भी बच्चे हो जाते हैं वो कहीं ना कहीं ए सोशल हो जाते हैं, वो आ, अपने समाज से जुड़ नहीं पाते क्योंकि वो कहीं भी बैठेंगे वो फ़ोन लेकर बैठना ज़्यादा पसंद करेंगे बजाय कि वो लोगों के साथ इंटरेक्ट करें।
जी।
तो ये बहुत कुछ समस्याएं हैं जो हमें देखने को मिलती हैं उन बच्चों के साथ जो मोबाइल फ़ोन के एडिक्ट हो जाते हैं।
जी, एक प्रॉब्लम और देखने को मिलती है कि लोगों को कोई भी बीमारी होती है, उनकी नींद में अगर प्रॉब्लम आती है तो लोग नींद की दवा लेने लगते हैं, फिर उसके भी एडिक्टेड हो जाते हैं, तो उससे कैसे बचा जा सकता है?
नींद की प्रॉब्लम में ये सबसे पहले रूल आउट करने की आवश्यकता होती है कि नींद क्यों नहीं आ रही।
हम्म।
आपको एक दिन या दो दिन किसी भी वजह से, किसी भी परेशानी की वजह से, जो मानसिक तौर पर है, सपोज कोई परेशानी है, फाइनेंशियल है या पारिवारिक है या कुछ भी है, आपको नींद देर से आई या कुछ है, वो बहुत स्वाभाविक है।
जी।
जैसे मैंने बताया कि लोग अब बहुत शॉर्टकट ढूंढते हैं अपनी ज़िंदगी को जीने का, कि अगर फल हम जूस बनाएंगे तो टाइम लगेगा, उससे अच्छा हम पैकेज पी लें।
हम्म। जी।
इसी वजह से नींद अगर हमको दो घंटे बाद आएगी तो हमें टाइम लगेगा, उससे अच्छा हम एक टैबलेट खा लें, इससे हमें तुरंत नींद आ जाए।
जी।
तो जैसे मैंने बताया कि किसी भी नशे का जब भी हम लेते हैं तो एक माइल्ड मूड एलिवेटिंग इफेक्ट होता है।
हम्म।
ऐसे ही आपने जब कभी नींद की गोली लिया तो नींद की गोली से आपको नींद भी आ गई और थोड़ा सा मूड भी बेहतर हो जाता है। Life is full of ups and downs. जब किस अगर आप इसको एक जीरो लेवल मान रहे हैं और कभी भी अगर डाउन आया, डिप्रेशन आएगा लाइफ में, आप कभी सक्सेस होगी कभी फेलियर होएगा, तो जो क्वांटिटी उस एलिवेटेड मूड की है, जो आदत लोगों को पड़ चुकी है वो लेने के लिए, उनकी नंबर ऑफ टैबलेट्स बढ़ जाती हैं।
जी। हम्म।
तो कहीं ना कहीं फिर वो जाके उनकी, जैसे मैंने बताया, वो डिपेंडेंस में कन्वर्ट हो जाती हैं, एडिक्शन में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो इसलिए नींद की दवाओं से बचना चाहिए। जब भी भी आपको लगे कि आपको नींद में कोई दिक्कत है तो अपने साइकेट्रिस्ट से कंसल्ट करें।
जी।
साइकेट्रिस्ट के लिए एक मिथ है कि वहाँ केवल जो मानसिक रोग से परेशान या कॉमनली पागल मरीज हैं वही जो है वो साइकेट्रिस्ट के पास जाएंगे, ये एक मिथ है।
हम्म।
अगर आपको नींद नहीं आ रही है, अगर आपको उलझन, घबराहट, बेचैनी, आ, कोई भी ऐसी जनरल समस्या, उसके लिए भी आप साइकेट्रिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं और साइकेट्रिस्ट आपको डेफिनेटली उतनी हल्की दवा देंगे जो अगर आवश्यक है, नहीं तो वो आपको किसी काउंसलर के पास भेजेंगे जहां आपकी प्रॉपर काउंसलिंग हो जाएगी। फिर आप शायद जब आप अपनी बात एक्सप्रेस कर पाते हैं तो आप शायद बेहतर तरीके से सो पाएँ।
जी। एडिक्शन के केसेस में सुसाइड और क्राइम कितना देखा गया है?
एडिक्शन के केसेस में सुसाइड और क्राइम तो बहुत कॉमन है, इसलिए कॉमन है क्योंकि जब सपोज़ अगर हम सुसाइड की बात करें तो अगर जैसे अभी आपने नींद की दवाइयों की बात किया तो नींद की दवाइयों से भी लोग सुसाइड कर लेते हैं।
हम्म। जी।
केवल नंबर ऑफ़ टैबलेट्स बढ़ जाती हैं, क्वांटिटी बढ़ जाती है, तो ऐसी भी कोशिश करते हैं। और भी तमाम रास्ते हैं। तो जो एडिक्शन में है या आ, आ, जो है जो जिसके अंदर सुसाइड के ख्याल आ रहे हैं वो वही, वही व्यक्ति होता है आमतौर पर जो अपनी बात सामने वाले से खुल के नहीं रख पा रहा है, ना परिवार से, ना दोस्तों से, ना बाहर किसी से।
जी।
तो ऐसे में ज़रूरत है कि जब भी आप किसी को देखें, जिस परिवार ही देख सकता है बहुत कॉमनली कि वो नींद की गोलियां लेते हैं कि नहीं लेते हैं, या उनको सोने में दिक्कत हो रही है कि नहीं हो रही है, या वो उलझन में रहते हैं या कुछ ऐसी समस्या है, तो उनकी मदद करने की ज़रूरत है।
बिल्कुल।
उनको साइकेट्रिस्ट या काउंसलर या साइकोलॉजिस्ट के पास लेकर जाएं, वो उनसे बात करेंगे। शायद आपका मरीज अकेले में शुरू के एक दो सेशंस के बाद अपने काउंसलर को अपनी बातें बोल के हल्का फील कर पाए, ताकि उसको इन दवाइयों पर डिपेंडेंट होने की आवश्यकता ना पड़े, बजाय कि वो ऐसे कदम उठाए कि या तो वो किसी नशे से ग्रस्त हो जाए या वो सुसाइड करने के बारे में सोचे।
जी। जी। जी, तो ऐसे लोगों को कभी क्या अकेला छोड़ना चाहिए?
आ, वो सिचुएशन पर डिपेंड करता है कि उनको अकेला छोड़ना चाहिए कि नहीं चाहिए। कई बार होता है कि आप बहुत ज़्यादा क्लोज निट हैं, आप आपकी क्लोजनेस ही आ, सामने वाले के लिए परेशानी बन रही होती है कि वो आ, आपको चाहता है कि उसको एक स्पेस मिले।
जी। हम्म। बिल्कुल।
हर रिलेशनशिप में एक स्पेस होना चाहिए, तो वो स्पेस देने भर का आपको ध्यान रखना चाहिए।
हम्म।
साथ ही ये आपको जज करना ज़रूरी है कि उस स्पेस देने की कंडीशन में ऐसा ना हो कि वो व्यक्ति अपनी जान पर आ, कोई ऐसा काम करे जिससे वो अपनी जान ले बैठे या उसके लिए कुछ घातक साबित हो। तो अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप एक काउंसलर या साइकेट्रिस्ट को कंसल्ट कर लेंगे और पेशेंट की मदद कर पाएंगे।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दर्शकों को इतनी इम्पॉर्टेंट टिप्स देने के लिए और जानकारी देने के लिए कि एडिक्शन से कैसे बचा जा सकता है और इसके क्या-क्या घातक परिणाम देखने को मिल सकते हैं।
Thank you.
तो आज हमें डॉक्टर प्रांजल अग्रवाल ने बताया कि एडिक्शन के क्या-क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं हमारे जीवन पे, हमारे परिवार और देश में इसका कितना बुरा असर पड़ता है, कैसे हम नशे से दूर रह सकते हैं और इसके क्या-क्या इलाज होते हैं। फिलहाल आज के एडिक्शन के इस एपिसोड में इतना ही। अगली बार फिर मिलेंगे नए एपिसोड में नए टॉपिक के साथ, विशेषज्ञ से जानेंगे कि किस तरह से हम बीमारी को ट्रीट कर सकते हैं और कैसे बच सकते हैं। तब तक आप देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।